1984 के सिख धंगो के आरोपी जगदीश टाइटलर और सज्जन कुमार इस बार लोगसभ़ चुनाओं नहीं लड़ पाएंगे आज दिन भर सिखों के विरोध प्रदर्शन और फिर जगदीश टाइटलर की सफाई के बाद आखिरकार ये तै किया गया कि सिखों के गुस्से ने आखिरकार कॉंग्रेस नेता जगदीश टाइटलर और सज्जन कुमार को चुनाओी दौल से बाहर कर दिया कॉंग्रेस को एलान करना पड़ा कि दोनों नेताओं ने खुद चुनाओ लड़ने से मना किया है और कॉंग्रेस ने उनकी मांग मान ली है कॉंग्रेस की तैयारी पूरी थी टिकट काटने के एलान से पहले सिखों से घिरे कॉंग्रेस नेता जगदीश टाइटलर ने मीडिया के जरिये देश को सफाई देने की कोशिश की टाइटलर ने कहा कि आज तक 1984 के सिख दंगों के मामले में उनके खिलाफ कोई केस नहीं है ये सब मीडिया और विपक्षी पार्टियों का किया धरा है इतना अम्बरिस कर दिया आपने सारी दुनिया में आपने पहला दिया है कि कॉंग्रेस पार्टी का ये एमपी ये गिल्टी है और मैं ऐसी अम्बरिसमेंट अपनी पार्टी को नहीं देना चाहते इससे पहले कॉंग्रेस नेता जगदीश टाइटलर को CBI की क्लीन चिट देने के मामले में दिल्ली की अदालत ने फैसला 19 दिन के लिए टाल दिया अब अदालत 28 अपरेल को फैसला कर सकती है सुनवाई भले कुछ दिनों के लिए टल गई हो लेकिन सिक्खों का गुस्सा थमता नहीं दिख रहा और चुनाओ के समय में सिक्खों का ये गुस्सा विपक्षी पार्टियों को फाय देका दिख रहा है सिक्खों के कलेजे का घाओ तो पिछले 25 सालों से भरा नहीं है लेकिन जुनाओी समय में ग्रह मंत्री के प्रेस कॉंफरेंस में फेके गए एक सिक्ख पत्रकार के जूते ने सिक्खों को फिर से सड़क परला दिख